आखिर मुसीबत के समय भाई ही भाई के काम आया संकट की घड़ी में बड़े भाई मुकेश अमबानी ने छोटे भाई अनिल अमबानी को सहरा दिया और एरिक्सन केज 550 करोड रुपे के बकाय के भुकतान में मदद की इससे अनिल अमबानी पर जेल जाने का जो संकट आया था वो टल गया है अनिल अमबानी ने सही समय पर मदद करने के लिए बड़े भाई मुकेश और भाबी नीता अमबानी का शुक्रिया किया और अभार जताया दरसल ये मामला अनल की अगुवाई वाली रिलाइंस कम्यूनिकेशन फर टेलेकॉम अपकरण बनाने वाली स्वीटन की कमपनी एरिक्सन के करीब पांच सो पच्छास करोर रुपए के बकाया का निप्टारा करने से जुरी है सुप्रीम कोट के आदेश के मताबिक अनलंबानी को मंगलवार तक एरिक्सन का बकाया चुकाना था ये भुक्तान ना करने पर उन्हें कोट की अवमानना के मामले में जील जाना पड़ता आरकॉम ने सोमवार को 23 समय सीमा खत्म होने से महद एक दिन पहले एरिक्सन को 550 करोर रुपए के बकाया का भुक्तान कर दिया अनलंबानी के साथ साथ आरकॉम की दो यूनिट के चेर्मैन छायफ इनानी और सतीश सेट पर भी जेल जाने का खत्रा मंड़ा रहा था पिछले महीने इस मामले की सुनवाई के दौरान उचितम नयाले ने बकाया नहीं चुकाने को जान बूच कर भुक्तान नहीं करने का मामला बताया था इसके लिए कोट ने अंबानी को अदालत की अवमानना का दोशी भी करार दिया साथ ही कम्पनी को आदेश दिया कि वो या तो चार हफते में एरिक्सन के बकाय का भुक्तान करें या अनिल अंबानी तीन महीने के लिए जेल जाने की तयारी कर लें बकाय का निप्टारा करने में सही समय पर मदद के लिए अनिल अंबानी ने अपने बड़े भाई और भावी को धनेवाद दिया अनिल ने कहा मैं अपने आदरनी बड़े भाई मुकेश और भावी नीता के इस मुश्किल वक्त में मेरे साथ खड़े रहने और मदद करने का तही दिल से शुक्रिया करता हूँ समय पर ये मदद करके उन्होंने परिवार के मजबूत मूलियों और परिवार के महतों को रिखांकित किया है मैं और मेरा परिवार बहुत आभारी है कि हम पुरानी बातों को पीछे छोड़ कर आके बढ़ चुके हैं और उनके स्ववभार ने मुझे अंदर तक प्रभावित किया है एरिक्सन को भुक्तान करने के तुरंट बात आरकॉम ने रिलाइंस जियो के साथ टेलिकॉम एसेट की बिक्री के लिए दिसमबर 2017 में किया गया करार समाप्त करने का भी ऐलान कर दिया दरसल रेगुलेटर शेरधार को समेथ कई अर्चनों के बाद दोनों कमपनियों ने इस करार को तोड़ने का फैसला किया है दोनों कमपनियों ने इस करार को खत्म करने के लिए एलान करते हुए कहा कि सरकार और कर्सदातों से मनजूरी मिलने में देरी और कई तरह की अर्चनों से ये समझौता समाप किया जाता है ये सौदा 17,000 करोर रुपे का था हाला कि अगर ये सौदा उस वक्त पूरा हो जाता तो फिर अनिल अंबानी को कर्स के इस चक्रव्यू में नहीं फसना पड़ता उस वक्त इस डील को अनिल अंबानी के बेल आउट के तौर पर देखा जा रहा था कहा जा रहा था कि बड़े भाई मुकेश अंबानी ने अनिल अंबानी को बचाने के लिए ये रक्म आर कॉम के एसेट्स के बदले देने के लिए कहा था लेकिन तमाव मुश्किलों के बीच सौधा पूरा नहीं हुआ और अन्यलंबानी को जेल जाने से बचाने के लिए मुकेश अमबानी ने आगे बढ़कर फिर से अपने छोटे भाई को बचाया है ब्यूरे रिपोर्ट आज तक